नमस्कार, न्यूज़ टाइम्स के इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं तृप्ति विश्वकर्मा। आइए खबरों का सिलसिला आप शुरू करते हैं। तंबाकू के सेवन को लेकर युवाओं को सचेत करने के उद्देश्य से पश्चिमी सिंहभूम जिले में विद्यालयों में जागरूकता अभियान शुरू किया गया है। इसके तहत कक्षा आठ से दस तक के विद्यार्थियों एवं शिक्षकों के बीच जागरूकता एवं उन्मुखीकरण कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। इसका मुख्य उद्देश्य तंबाकू से होने वाले दुष्परिणाम से लोगों को बचाना और जागरूक करना है। तंबाकू के सेवन से होने वाले मुख्यतः मुंह एवं फेफड़ों के कैंसर से बचने के प्रति चेतना लाई जा रही है। विशेषज्ञों द्वारा ये भी बताया जा रहा है कि किस प्रकार कोटपा अधिनियम 2003 का सख्ती से अनुपालन करने पर काफ़ी हद तक तंबाकू के उपयोग को नियंत्रित किया जा सकता है। सदर हॉस्पिटल में डेंटल ओपीडी में चल रहे तंबाकू निवारण केंद्र के बारे में भी जानकारी दी जा रही है, जहां तंबाकू की लत को छोड़ने की चाह रखने वालों का इलाज किया जाता है। इसके अलावा तंबाकू सेवन से जुड़ी समस्याओं को लेकर टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य एक एक दो तीन पाँच छः पर कॉल करके भी सलाह दी जा रही है। उम्मीद की जा सकती है कि इस प्रकार के अभियान से छात्रों को जोड़ने का अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा।
राष्ट्रीय तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम के तहत आज हमारे विद्यालय में एक उन्मुखीकरण कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें जिले से आए हुए पदाधिकारी हमारे बच्चों को काफ़ी विस्तार से उन बीमारियों के बारे में बताएं जो तंबाकू सेवन से होते हैं। मुझे पूर्ण विश्वास है कि इस कार्यक्रम से मिली जानकारियों से हमारे बच्चे जो वर्तमान में किशोरावस्था में हैं, वे अपने युवावस्था को सुरक्षित रख पाएंगे। हमारे बच्चे जिनको कि पेरेंटल केयर काफ़ी कम मिलता है, इनके माता पिता वे होते हैं जो दैनिक मजदूरी के लिए जाते हैं और उनकी अनुपस्थिति में हमारे बच्चे गलत संगत में पड़कर तंबाकू सेवन जैसे गलत आदत का शिकार हो जाते हैं। मुझे आशा है कि आज से आज के इस कार्यक्रम में मिली जानकारियों से हमारे बच्चे तंबाकू सेवन से अपने आप को दूर रखेंगे।
पिछले सात महीने से वेतन का भुगतान नहीं होने से स्वास्थ्य विभाग के छह सौ छियासी कर्मचारी आज से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। इनके हड़ताल पर चले जाने से पूरे जिले की स्वास्थ्य व्यवस्था प्रभावित होगी।
स्वास्थ्य सेवाओं के साथ साथ टीकाकरण अभियान भी बाधित होगा। दुर्गा पूजा से पहले कर्मचारियों ने वेतन भुगतान की मांग को लेकर आंदोलन शुरू किया था, जिसे आश्वासन देकर समाप्त कर दिया गया था। दुर्गा पूजा, दीपावली और छठ बीत जाने के बाद भी भुगतान नहीं होने से स्वास्थ्य कर्मियों का आक्रोश बढ़ गया। स्वास्थ्य कर्मियों ने जब वेतन भुगतान के लिए सिविल सर्जन पर दबाव बनाना शुरू किया तो उनके द्वारा 480 कर्मचारियों का भुगतान कर दिए जाने की बात कही गई, जबकि कर्मचारियों का कहना है कि कुछ कर्मचारियों का एक दो महीने का वेतन भेजा गया है, जबकि बाकी कर्मचारियों के बैंक खाता में पैसा गया ही नहीं है। कर्मचारी संघ के प्रभारी जिला मंत्री मनोरंजन कुमार ने बताया कि क्या कोई पदाधिकारी बिना वेतन के काम करेंगे तो फिर कर्मचारियों को वेतन देने में इस तरह की लापरवाही क्यों होती है? इस वेतन के पैसे से ही कर्मचारियों का घर चलता है। उन्हें भुगतान नहीं होगा तो उनका परिवार का भरण पोषण कैसे होगा?
पूरी हो। पूरी हो, जब तक वेतन नहीं दोगे, जब तक वेतन नहीं दोगे। मैं अपने जिला प्रशासन से पूछता हूँ और माननीय मैं स्वास्थ्य मंत्री जी से पूछ रहा हूँ, क्या ये उचित है जो हमारे जिले के कर्मचारी इस कोरोना काल में रात दिन काम करते आ रहे हैं, लेकिन दुर्गा पूजा जैसे त्यौहार में, इसके बाद दिवाली में, छठ पूजा में, सोहराई पर्व में किसी भी कर्मचारी को वेतन नहीं दिया गया। कि काम करने के लिए तो जो भी आपका आदेश होता है हम लोग रात दिन काम करते हैं, लेकिन वेतन सात महीने से नहीं दीजिएगा। आप आप बताइए कि हम काम कैसे करेंगे। और अपने को जान प्रवाह किए बिना उन्हें रात दिन काम किया है, लेकिन आज वेतन के लिए दर दर भीख मांगना पड़ता है, फिर भी भीख नहीं मिलता है। इस जिले में बराबर अलॉटमेंट, ऐसा बात नहीं कि पेमेंट नहीं आता, पैसा तो आता है, लेकिन पैसा कहाँ जाता है ये किसी को बात, ये किसी को समझ से बाहर रहता है। ये ऐसे लोग बोलते हैं कि नहीं आप नेतागिरी करते हैं। मैं पूछता हूं आपसे कि बिना पैसे का आप कितना दिन काम करते हैं, सो बताइए। मैं श्री सजन महोदय से बोला कि सर आप ये बताइए कि आपका पेमेंट कितना दिन से अवरुद्ध है, कितना दिन से नहीं मिला है। सात महीने से किसी कर्मचारी को पेमेंट नहीं दीजिएगा, ये बताया जाए कि वो काम कैसे करेगा।
पेट्रोलियम पदार्थों की मूल्य वृद्धि और महँगाई सहित अन्य मुद्दों को लेकर कांग्रेस पार्टी लगातार केंद्र सरकार को घेरने की कोशिश कर रही है। इस अभियान के तहत पश्चिमी सिंहभूम जिले के गाँव में जन जागरण अभियान चलाया जा रहा है। सदर प्रखंड के मतकमहातू पंचायत के विभिन्न टोला में प्रभात फेरी निकाली गई, नुक्कड़ सभा भी की गई। कार्यकारी जिला अध्यक्ष रंजन बोयपाई ने कहा कि मोदी जी के अच्छे दिन तो नहीं आए, परंतु महँगाई ने जनता को रोड पर जरूर ला दिया है।
बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ पंचायतों में जन जागरण अभियान देश को बचाने का काम करेगी।
मोदी तेरी मनमानी नहीं चलेगी। नहीं चलेगी नहीं चलेगी। मोदी तेरी मनमानी नहीं चलेगी। नहीं चलेगी नहीं चलेगी। पेट्रोल डीजल का दाम कम करो। कम करो कम करो। कम करो कम करो।
लक्ष्मी टीवीएस का फेस्टिवल ऑफर। टीवीएस की गाड़ियों की खरीदारी पर शानदार ऑफर। हर खरीदारी पर मिलेगा स्क्रैच कूपन। स्क्रैच कूपन में तीन हजार से एक लाख रुपए तक का निश्चित उपहार। लक्ष्मी टीवीएस शोरूम में एक हजार एक सौ ग्यारह रुपए के डाउन पेमेंट पर खरीद सकते हैं मनपसंद वाहन और वाहन के साथ ही मिलेगा पंद्रह दिनों का पेट्रोल मुफ्त।
बाल दिवस के अवसर पर मस्कल फाउंडेशन कमारहातु की ओर से प्राथमिक, उच्च और महाविद्यालय स्तर के विद्यार्थियों के बीच सुलेख, निबंधन, चित्रांकन, गणित और सामान्य ज्ञान प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। प्रतियोगिता में काफी संख्या में बालक बालिकाओं ने भाग लिया। प्रतियोगिता का परिणाम लाइब्रेरी स्थापना दिवस पर 15 नवंबर को घोषित किया जाएगा। इसी दिन सफल प्रतिभागियों को पुरस्कृत किया जाएगा। पंडित जवाहरलाल नेहरू की जयंती के अवसर पर मदरसा चाईबासा में डेंटल चेकअप शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें 31 लोगों का निःशुल्क डेंटल चेकअप किया गया। झारखंड प्रदेश मुस्लिम विकास मंच नगर कमेटी चाईबासा की ओर से बाल दिवस पर आयोजित डेंटल चेकअप शिविर में दंत रोग विशेषज्ञ डॉक्टर फलक परवीन ने लोगों का दंत जांच किया। शिविर में लोगों को दवाई भी दी गई। झारखंड योग संघ की ओर से रांची के विवेकानंद विद्या मंदिर में आयोजित 21वीं झारखंड राज्य स्तरीय योगासन स्पोर्ट्स चैंपियन में पश्चिमी सिंहभूम जिला योगा एसोसिएशन के बच्चों ने बेहतर प्रदर्शन किया है। इस प्रतियोगिता में पश्चिमी सिंहभूम से 16 प्रतिभागी शामिल हुए थे, जबकि राज्य के 17 जिलों के प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया था, जिसमें आदित्य सोनकर, अग्नि ओझा, रश्मि सिंकू, दीक्षा सवोकर, रेंजर सिंह सरदार, करण प्रजापति, वीर सिंह बिरुली ने बेहतर प्रदर्शन किया। एसोसिएशन के अध्यक्ष सह उद्योगपति मुकुंद रुंगटा ने सभी प्रतिभागी को राष्ट्रीय स्तर पर तैयारी करने की उत्प्रेरणा दी।
चक्रधरपुर में रविवार को भगीरिया फाउंडेशन द्वारा रक्तदान सह सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। शहर के गुरुद्वारा परिसर में आयोजित इस समारोह में अतिथि के रूप में पद्मश्री छुटनी महतो एवं पद्मश्री शशधर आचार्य शामिल हुए। मौके पर तीन लोगों को सिंहभूम गौरव सम्मान एवं पाँच लोगों को कोरोना योद्धा सम्मान से सम्मानित किया गया। रक्तदान शिविर में 122 यूनिट रक्त संग्रह किया गया। रक्तदाताओं को भगीरिया फाउंडेशन द्वारा प्रतीक चिन्ह देकर सम्मानित किया गया। अतिथियों एवं प्रशासनिक अधिकारियों ने शिविर में पहुंचकर रक्तदाताओं का हौसला बढ़ाया। पद्मश्री छुटनी महतो ने डायन कुप्रथा को लेकर अपनी संघर्ष गाथा लोगों से साझा करते हुए इस मुहिम में जुड़ने की अपील की। वहीं पद्मश्री शशधर आचार्य ने शिक्षा और कला को बढ़ावा देने के लिए लोगों से सहयोग मांगा। पश्चिमी सिंहभूम जिला कांग्रेस कमेटी ने जन जागरण अभियान को लेकर बैठक की। बैठक में झारखंड कांग्रेस कमेटी के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के दो दिवसीय कार्यक्रम को सफल बनाने पर चर्चा की गई। प्रदेश अध्यक्ष के पश्चिमी सिंहभूम में 15 और 16 नवंबर को होने वाले कार्यक्रम को लेकर जिला अध्यक्ष अंबर राय चौधरी, कार्यकारी जिला अध्यक्ष रंजन बोयपाई, कार्यक्रम प्रभारी देबू चटर्जी, पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा, सांसद सह कार्यकारी प्रदेश अध्यक्ष गीता कोड़ा ने कार्यक्रम की रूपरेखा तय की।
आपको करना, आप कर सकते हैं चौदह से उनतीस के बीच में। तो इसमें हम चाहेंगे कि ये पदयात्रा तो हो, और पदयात्रा ऐसे आप लोग करिए कि उससे ज़्यादा जो है आबादी कवर हो सके, जिसमें ज़्यादा लोग, लोगों के बीच में आप एक समय में पहुँच सके, एक घंटे में, दो घंटे में ज़्यादा से ज़्यादा गांव आपका कवर हो, ज़्यादा लोगों तक आप लोग जाए। दूसरा है जो नुक्कड़ सभा है, कोशिश हम लोग ये करें, क्योंकि अभी धान कटने का समय है, लोग तुरंत आपके एक जगह आ नहीं सकते हैं, तो ऐसे में आप आ, समय का उपयोग करते हुए कि हर गांव में आजकल हर पंचायतों में साप्ताहिक बाजार होता है, छोटा-छोटा बाजार लगता है, तो कोशिश करें कि उन बाजारों में भी जा करके झंडा ले जाना है, चार पांच लोगों को लेके जाना है और वहाँ अपनी बातों को रखना है। तो ये हम लोग कोशिश करें। और जो साप्ताहिक बड़े बाजार होते हैं वहाँ पर भी हम लोग कोशिश करें कि उन बाजारों में भी जा करके हम लोग अपनी बातों को रखें कि आज भारतीय जनता पार्टी केंद्र की सरकार किस तरीके से छोटे से छोटे गरीब से गरीब आदमी का जेब भी काट रही है। तेल, तेल के दाम बढ़ गए हैं, खाने, खाने वाला तेल हो या फिर चलने वाला तेल हो, दोनों के ही दाम बढ़ गए हैं, जिससे लोगों का जीवन बद से बदतर होते जा रहा है। आज ही मेरे पास।
अभी के लिए बस इतना ही। कुछ और खबरों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक न्यूज़ टाइम्स की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।